सम्मेलन जो आज पाटी की दोरा किया गया आज का जो दिन है 25 जुन और 25 जुन 1975 पूर इस देश में आप आपकाल पुसुत किया गया था आप जानते हैं कि वह हमारे देश के इतिहास एक काला दिन आप जितने भी हमारे प्रभुत है उनको जनना चाहिए कि इस देश में जिन्होंने कई वरसों तक सासन किया सफता में रहे किस प्रकार से देश के संभीधान के साथ शेड़ शड़ किया जो प्रेश है उसका पूरा का पूरा सेंसर कर दिया कहीं भी किसी प्रकार के लोग जो सरकार के खिलाब बोलते थे सब को जेल के अंदर कर दिया गया आप समझेए लोक नाइक जैप्रकास नाराएं जी उनका तित्रा वड़ा योगदान वह स्वकंत्रतान दोलन में रहा बहुत बड़ा योगदान रहा उनको भी जेल में डाल दिया गया उनकी किटनी जारत वर्ष के इतिहास में बहुत ही 14 दिन पर 25 जूप और इसलिए देश के लोगों को जानना चाहिए कि हमेशा सतर करना चाहिए कि जिन लोगों ने इस प्रतार की कर्तूत की थी मौका मिलने पर फिर वो करने से बाज नहीं आए इसलिए सब लोगों को इस तिथी को याद रखना चाहिए इसलिए कि भविस्ष में कोई इस तरह की सोच का व्यक्ति इस प्रकार का काम नहीं करते है इस लोग ना तो इतिहास के पर द्यारती रहें इतिहास जानते है कि इनको मने पताया भी अपने खंपोदर में कह रहा है मैं चार ही लोगों का नाम बोल रहा हूं और उनसे कहिए कि जरा उनके वारें पता कर लिए कि कि किस प्रकार से इंकम ट्रैक्स ने इडी ने उनके साथ कारवाई किया कि विजु पट्णाएक के साथ पीलू मोदी जी के साथ सिंधिया जी की मता विज़ा राजा सिंधिया जी के साथ जैपूर की जो महराणी गाहत्री देवी जी के साथ पिल्लों मोदीजी के साथ और सुद्रमन्यम स्वामी के साथ किस प्रकार से मने पांच-छे लोगों का नाम दिया ना तो यह जितनी लोगों का मने नाम दिया वो सब एक गत्तिक तून का रहा है तो एडी और जो आज इनकी बात कर रहे हैं जिनके हमने नाम लिये थे, किसी पर भरस्ट अचार क्या रोकते क्या और एडी आज किस पर कारवाई कर आप सब जानते हैं इसलिए इस परकार की जो बात यह करते हैं उनकोई इतिहास की कोई जानकारी नहीं है आंदोलन में रहे, जेल में गए वह अलग बात है, लेकिन अगर ये जानने कि दुनिया के सब चिज यही जानते हैं, तो गलत फ़ामी मुझे।